Hi friends, welcome back to my channel. तो आज हम बेसिक्स डिस्कस करने वाले हैं केमिस्ट्री की। तो हम अब जब केमिस्ट्री में इक्वेशंस बनाते हैं तो इक्वेशंस बनाने के लिए आपको जो दो इम्पोर्टेंट चीज़ें चाहिए वो क्या चाहिए कि एलिमेंट्स के आपको सिंबल्स याद होने चाहिए और आपको एलिमेंट्स की वैलेंसीज याद होनी चाहिए। तो वैलेंसी इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप कह सकते हो कि पूरी केमिस्ट्री इसी पे बेस्ड है। तो आज मैं आपको जो टॉपिक डिस्कस करवाने वाली हूँ, आज जिस चीज़ पर हम गौर करने वाले हैं, तो वो क्या है एक बार हम वो जान लेते हैं। तो उसका जो मैंने टाइटल डाला है ना, that is approach, approach to chemistry, ठीक है। देखो हैंडराइटिंग का थोड़ा इशू इसलिए रह रहा है क्योंकि मेरा जो पेन है वो ढंग से नहीं वर्क कर रहा था, तो मैंने कैसे भी मतलब कोशिश करके उसको थोड़ा ठीक किया और मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझा सकूँ। अगर किसी वजह से आपको समझ नहीं आता है तो ज़रूर मैं अपनी तरफ से कोशिश करूँगी दूसरी बार उस चीज़ को समझाऊँ और आप तक जो सही मैसेज है, जो सही टॉपिक मैं आपको बताना चाहती हूँ, जो सही बात मैं आपको अपने वीडियोस के थ्रू समझाना चाहती हूँ, वो पहुँचा सकूँ। तो अप्रोच टू केमिस्ट्री यानी कि आज केमिस्ट्री को पढ़ने के लिए, केमिस्ट्री में अच्छे मार्क्स स्कोर करने के लिए जो हम सब चाहते ही हैं, तो हम क्या कोशिश कर सकते हैं। एक कोशिश है, एक अप्रोच है, तो देखते हैं क्या है। अब सबसे पहले जो चीज़ आती है वो ये आती है कि आपको एलिमेंट्स के नाम याद होने चाहिए। जो सबसे बड़ी चीज़ आती है that is this thing only, कि एलिमेंट्स के नाम याद करना है हमें, है ना, एलिमेंट्स के नाम याद करना है। तो सबसे पहले हम कुछ एलिमेंट्स देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स हैं, उनको डिस्कस करते हैं और फिर देखते हैं कि उनके वैलेंसीज क्या हैं। ओके, तो अब सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पे कुछ एलिमेंट के मैंने नेम दिए गए हैं, तो तीनों ही टेबल में आपको एलिमेंट्स के नेम दिखेंगे और वैलेंसी दिखेगी। तो हम एक बार जो टेबल थर्ड है इस टेबल को देखते हैं। तो यहाँ पे आप शुरू करो हाइड्रोजन से। So if you will start from hydrogen, ठीक है, अगर आप हाइड्रोजन से शुरू करते हो, इसको हम लाइट कर लेते हैं बिल्कुल, है ना। So if you start from hydrogen, hydrogen जो है आप इसमें ये देखेंगे कि हाइड्रोजन का सिंबल एच होता है, इसका एटॉमिक नंबर वन है। अब जितने नंबर ऑफ एटम्स होते हैं उतने ही नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं, जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी वन है हाइड्रोजन के, नंबर ऑफ प्रोटॉन भी वन है और एटॉमिक नंबर तो उसका वन होगा ही होगा। फिर अब कोई भी एलिमेंट जो भी होता है वो एलिमेंट जिस भी एटम से बना होता है तो उस एटम के चार शेल्स हम बोलते हैं होते हैं। What are these four shells? तो अगर मैं आपको कोई एटम ड्रॉ करके दिखाती हूँ, पहले मैं इसको रेज करती हूँ, अनटाइडीनेस बिल्कुल नहीं अच्छी लगती है वो भी इतने छोटे से डॉक्यूमेंट पे, तो इस वजह से हमने अनटाइडीनेस को बिल्कुल हटा देना है, क्लीनलीनेस से काम करना है, है ना। तो देखो यहाँ पे हम बोलते हैं just assume the solar system कि ये है आपका पूरा का पूरा न्यूक्लियस, ठीक है। एंड न्यूक्लियस के इर्द गिर्द में घूम रहे हैं ये, ये इर्द गिर्द में जो है ऑर्बिट्स हैं और इन ऑर्बिट्स में हमारे इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं। These electrons are here, ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये इधर इधर इन ऑर्बिट्स में है, इन ऑर्बिट्स में ये इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो ये जो ऑर्बिट्स होती हैं इनको हम शेल्स कहते हैं और इस तरह से हमने चार शेल्स ली हैं, K shell, L shell, M shell, N shell. तो ये जो चारों शेल्स हैं इन चारों शेल्स में इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स कॉन्फ़िगर्ड होते हैं। तो यही पूरा चैप्टर, यही पूरा टॉपिक है electronic configuration of electrons. Electrons किस तरह से इन ऑर्बिट्स में सेटल्ड होते हैं तो वो भी जानना है हमें ज़रूरी है। तो उसके लिए मैं आपको सबसे पहले ये बताऊंगी कि ये जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये किस तरह से बांटे गए होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन्स को हमने कैसे बांटा है इसकी हम सबसे सिंपल भाषा में बोले तो कि के शेल में हमेशा दो इलेक्ट्रॉन्स आएंगे। के शेल्स में हमेशा कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे तो हमें याद रखना है दो इलेक्ट्रॉन आएंगे। सो के शेल की कैपेसिटी है कि I will only contain the two electrons. फिर एल, एम और एन शेल, एल, एम और एन शेल में हमारी हाईएस्ट कैपेसिटी होती है एट इलेक्ट्रॉन्स की। मान लो अगर दस इलेक्ट्रॉन्स हैं किसी एटम में तो के शेल अपने दो अलग कर लेगा कि मैं दो से ज़्यादा नहीं कर सकता हूँ तो मुझे दो इलेक्ट्रॉन दे दो। The remaining will be shifted to the L elect the L orbit. तो हमारे पास टोटल दस थे, दो हमने दे दिए किसको, दो हमने के को दे दिए, तो जो रिमेनिंग है, रिमेनिंग आपके एट बचे, तो एट आपके एल के पास चले जाएँगे। अब एल कहता है कि मैं इससे ज़्यादा नहीं ले सकता, I can not contain more than eight, ठीक है। एल एम एन ये तीनों ही एट से ज़्यादा कंटेन नहीं कर सकते। तो अब जब यहाँ पे इसके पास एट हो गए, तो एट होने के बाद इसने कहा कि मेरा तो पेट भर गया, now I am happy, I am खुश, अब मुझे और कुछ नहीं खाना। That means at this situation the element would be least reactive. जब कोई भी एटम के पास उसकी आउटरमोस्ट शेल में उसके मनचाहे इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं, मनचाहे इलेक्ट्रॉन्स के शेल के तो दो हैं और बाकी बची हुई शेल्स में अगर एट इलेक्ट्रॉन्स की कॉन्फ़िगरेशन बन जाती है, आउटरमोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं, सो दैट एटम और that element is said to be the is said to have acquired the octet. Octet बन गया वो। ऑक्टेट यानी कि जहाँ पे ऑक्टेट का ऑक्टोपस होता है ना, ऑक्टोपस के चार पैर होते हैं, तो ऑक्टेट का मतलब है कि जहाँ पे आपके एलिमेंट या एटम ने आठ इलेक्ट्रॉन्स अपनी आउटरमोस्ट शेल में कॉन्फ़िगर कर लिए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम दूसरी चीज़ समझते हैं, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, कि जो भी अब मान लो मेरे पास है ग्यारह electrons, so how I will divide them in my orbits. So देखो फिर से के शेल कहेगा कि मेरे को दो दे दो, मेरे को दो इलेक्ट्रॉन्स दे दो, I am happy. तो हमने क्या किया, ग्यारह में से दो तो दे दिए, अब ग्यारह में से दो कितने बचे आपको माइनस करना होगा, तो एल के पास आ जाएँगे ग्यारह में से दो देने के बाद एट। सो एल कहेगा कि now I am also happy, but but the one is remaining, एक तो बच रहा है ना, टू एट वन, ये आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनेगी। क्यों? आप ये भी तो कर सकते हो ना कि एल को आप नाइन दे दो, जो एक बच रहा है उसको क्यों छोड़ो, एल को दे दो ना। बट यहाँ पे मैंने आपको बताया कि एल एम और एन ये आठ से ज़्यादा नहीं कंटेन कर सकते क्या इलेक्ट्रॉन्स। तो अगर के के पास दो आ गए और उसके बाद फिर एल एम और एन में आठ हो जाते हैं, सो वो जो हमारा, अ, इलेक्ट्रॉन है, वो जो हमारा एटम है वो ऑक्टेट यानी कि ऑक्टेट बन जाता है कि मुझे और नहीं खाना और नहीं पीना। अब यहाँ पे एक और कंफ्यूजन हम सबको आती है, वो ये आती है कि क्या तीनों एल एम एन में एट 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 होना ज़रूरी है? तो देखो ऐसा नहीं है, जो भी आउटर मोस्ट शेल है उसमें एट होने चाहिए। कैसे? अगर मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ, हाँ, यहाँ पे सॉरी, मैं एक चीज़ जो आपको समझाना चाहती थी वो ये समझाना चाहती थी कि जब भी कोई एटम ऑक्टेट एक्वायर करता है तो हम कब कहते हैं उसने ऑक्टेट एक्वायर की है? जब उसकी आउटरमोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स की कॉन्फ़िगरेशन हो जाती है, एट इलेक्ट्रॉन्स की कॉन्फ़िगरेशन हो जाती है। और बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि किसी भी एटम में एल एम एन तीनों प्रेजेंट हों। कई एलिमेंट्स में केवल के प्रेजेंट होती है, कई एलिमेंट में केवल के एल प्रेजेंट होती है और कई एलिमेंट में के एल एम एन चारों प्रेजेंट होती हैं। अगर कोई भी एलिमेंट में के शेल में दो और एल शेल में एट है इलेक्ट्रॉन्स और वहाँ पे एम एन एम और एन प्रेजेंट नहीं है तो वो भी हमारा ऑक्टेट ही है। वहाँ पे भी आउटरमोस्ट शेल जो थी उसका पेट भर गया, उसको और नहीं चाहिए, है ना। लेकिन इन द केस जहाँ पर आपकी आउटरमोस्ट शेल में एट नहीं आ पा रहे हैं, आपकी आउटरमोस्ट शेल में वन आ रहा है, टू आ रहा है या in between one and eight आ रहे हैं, so that is your not octet, वो आपकी ऑक्टेट नहीं है। अब ये चीज़ जो है आपको और क्लियर होगी जब आप टेबल नंबर थ्री को देखेंगे। ये टेबल नंबर थ्री है, this is your table number three. तो अगर आप टेबल नंबर थ्री को देखते हैं तो आपको name of element, symbol, atomic number, यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हैं, number of, number of neutrons कितने हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दे रखी है, वैलेंसी दे रखी है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम हाइड्रोजन से शुरू करते हैं। हाइड्रोजन के जो एटॉमिक नंबर है वो वन है, हाइड्रोजन का नंबर ऑफ प्रोटॉन भी वन है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी वन है, न्यूट्रॉन इसमें प्रेजेंट ही नहीं है। Hydrogen is something which is unique. Why it is unique? क्योंकि सभी, सभी एलिमेंट्स के के शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स होना ज़रूरी है, मैंडेटरी है, ठीक है। लेकिन hydrogen is the only element in which the K shell has only one electron. That means hydrogen के पास केवल एक इलेक्ट्रॉन है, उसके के शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स बिल्कुल नहीं है। तो हाइड्रोजन की वैलेंसी भी वन है क्योंकि उसके आउटरमोस्ट शेल के में केवल वन ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, ठीक है। अब हीलियम के पास H E, that is the symbol of helium, तो यहाँ पे आपके पास number of atomic number, number of proton, neutron and electron सब में दो आपके प्रेजेंट है, दो इलेक्ट्रॉन, दो न्यूट्रॉन, दो प्रोटॉन। तो यहाँ पे आपके डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स में जो के शेल है उसके पास कंप्लीट टू इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। यहाँ पे एल, एम और एन शेल्स प्रेजेंट नहीं हैं। तो हीलियम से आपकी दो की शुरुआत शुरू हो जाती है। अब हीलियम से के शेल में हमेशा दो आएँगे ही आएँगे। हाइड्रोजन कहते हैं मैं तो एक ही रखूँगा, सो हाइड्रोजन के पास एक ही है, but helium and so on के के पास सब जगह पर, from helium and so on, ठीक है, they contain two electrons in the K shell. अब इसकी वैलेंसी क्या है? सो एज you know कि हीलियम ने एक तरह से बोला जाए तो अपना सेटिस्फैक्ट्री लेवल गेन कर लिया है। अब हीलियम के पास जो आउटरमोस्ट शेल है that is only के, उसमें दो इलेक्ट्रॉन्स आ गए हैं और वही उसकी क्या है, सेटिस्फैक्ट्री लेवल है। के का वही रिक्वायरमेंट है। के शेल कहता है मुझे दो ही चाहिए, दो से ज़्यादा नहीं चाहिए। So K shell is now at the satisfactory level. K orbit या के शेल के पास दो इलेक्ट्रॉन्स आ गए हैं। तो अब वैलेंसी का यहाँ से हमें मतलब पता चलता है कि वैलेंसी ज़ीरो कैसे हुई। वैलेंसी ज़ीरो इसलिए हुई क्योंकि बेसिकली वैलेंसी है क्या? वैलेंसी है शेयरिंग, गेनिंग या लॉसिंग द इलेक्ट्रॉन्स। तो जब हीलियम के पास दो इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं और वही उसका सेटिस्फैक्ट्री लेवल है, तो उसके बाद उसकी वैलेंसी ज़ीरो है, यानी कि ना उसको कोई इलेक्ट्रॉन गेन करना किसी दूसरे एलिमेंट से, ना उसको इलेक्ट्रॉन लॉस करना और ना ही उसे किसी तीसरे दूसरे एलिमेंट के साथ अपने इलेक्ट्रॉन को शेयर करना, वो अपने सेटिस्फैक्ट्री लेवल पे प्रेजेंट है। हम बात करते हैं लिथियम की, that is L I. So symbol of lithium is L I, its atomic number is three, number of proton is three, its number of neutron is four and its number of electron is again three. So यहाँ पे अगर आप देखो तो के शेल ने तो अपने दो इलेक्ट्रॉन्स ले लिए कि मेरे को दो दे दो, मुझे फिर ये मत कहना कि तू कम काम करता है, मुझे दो इलेक्ट्रॉन्स मेरे दे दो। Now the remaining one will go to the L shell. अब यहाँ पे एल शेल ने एक इलेक्ट्रॉन कर लिया गेन, यहाँ पे एल शेल ने एक इलेक्ट्रॉन क्या कर लिया, गेन कर लिया। अब व्हाट विल हैपन, अब क्या होगा कि लिथियम कहेगा कि यार अगर मैं अपनी आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स कर लूँ तो कैसा रहेगा।
यस, तो अब लिथियम क्या कहता है कि अगर मैं इस एल शेल के एक इलेक्ट्रॉन को दे दूँ, वो हाइड्रोजन को भी दे सकता है, है ना। मान लो लिथियम कहता है कि भाई हाइड्रोजन तू मेरा एक इलेक्ट्रॉन ले ले, क्योंकि मेरे पास आउटरमोस्ट लेयर जो है वो टू वन की आ रही है और मुझे ये वन दे देना है किसी को भी, तो तेरे पास तो वैसे ही एक इलेक्ट्रॉन है के शेल में, तू तो एक ले सकता है, तेरे दो इलेक्ट्रॉन्स हो जाएँगे के शेल में, तू भी सेटिस्फैक्ट्री लेवल पे पहुँच जाएगा, मैं भी सेटिस्फैक्ट्री लेवल पे पहुँच जाऊँगा। तो लिथियम भाई साहब हाइड्रोजन को दे सकते हैं ना, अनडाउटेडली दे सकते हैं, बिल्कुल आराम से दे सकते हैं। हाइड्रोजन को कहते हैं वो कि यार तू मेरा एक इलेक्ट्रॉन ले ले, दैट मीन्स एक इलेक्ट्रॉन वो लॉस करता है। So when lithium is losing one electron the valency will be one. Why one? क्योंकि जो भी इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहा है, जो भी इलेक्ट्रॉन गेन हो रहा है, जो भी इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा है, वही है जो वैलेंसी कहलाता है। तो यहाँ पे लिथियम टू कॉमा वन इसका आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। टू इसके के शेल में है, एल में इसके वन है। ये कहता है मेरे को जो अपनी एल शेल है इसको डिस्ट्रॉय करना है, इसको ख़त्म करना है, क्योंकि यहाँ पे मेरे एल शेल में केवल वन ही इलेक्ट्रॉन आ रहा है, एक इलेक्ट्रॉन मुझे किसी से आ, किसी को देना है। तो अब एल क्या करे, अब एल शेल को ख़त्म करने के लिए वो अपना वन इलेक्ट्रॉन दे देगा, तो उसके के शेल जो है उसमें तो वैसे ही दो हैं, तो वो हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक, वो हो जाएगा बैलेंस्ड, ठीक है, वो हो जाएगा अपने सेटिस्फैक्ट्री लेवल पे। So now it comes to beryllium B E, तो एटॉमिक नंबर इसका फोर, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी है इसके फोर। तो बी ई की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है two comma two. Now what will happen, ये अपने दो इलेक्ट्रॉन दे देगा, किसको देगा, किसी को भी दे सकता है, वो उसकी मर्जी है। अब ये दो इलेक्ट्रॉन देके क्या करेगा, जब ये अपने एल शेल के, देखो एल शेल में जब इसके दो इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं तो ये उनको दे करके अपना एल शेल डिस्ट्रॉय करेगा, इसकी के शेल ही रिमेन रहेगी, इसकी के शेल ही बचेगी, एंड के शेल में तो वैसे इसके पास दो इलेक्ट्रॉन है, तो ये भी अपने सेटिस्फैक्ट्री लेवल पे पहुँच जाएगा। So you can see that every each and every element wants its satisfactory level to be at the height. Satisfactory level के लिए क्या कर रहे हैं कि या तो के शेल को ये दो इलेक्ट्रॉन्स दे रहे हैं, या फिर ये एल एम या एन शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स लेने की कोशिश कर रहे हैं। अब इनको कोई भी लिथियम है, बेरिलियम है, इनको कहाँ से कोई सात या आठ या पाँच या छः इलेक्ट्रॉन्स देगा। देखो आप लिथियम है, इसके पास टू कॉमा वन है, अब अगर ये अपने एल शेल में सात इलेक्ट्रॉन्स गेन कर लेगा तो ये टू कॉमा एट बन जाएगा, लेकिन इसे सात इलेक्ट्रॉन्स कौन दे, तो ये कहते हैं यार तू एक ले ले, ये अपना एक दे रहा है, एक एक अपना जो इलेक्ट्रॉन है वो लॉस कर रहा है। बोरोन है, बोरोन में भी यही है। देखो बोरोन का जो है electronic configuration is two comma three. ना टू कॉमा थ्री के केस में क्या है कि ये अपने थ्री इलेक्ट्रॉन्स को दे देगा और इसके के शेल, एल शेल जो है डिस्ट्रॉय हो जाएगी, के शेल बचेगी जिसमें है ही टू ऑलरेडी। कार्बन में क्या है टू कॉमा फोर है, तो अब ये अपने फोर इलेक्ट्रॉन्स देगा तो इसमें जो के शेल है वही बचेगा, that will be having that two electron, तो वो भी ये हो जाएगा आपका at the highest satisfactory level. फिर नाइट्रोजन की बात करें तो it has the electronic configuration of two comma five. Now here what is the thing, what is the matter, here comes the magic, here comes the uniqueness कि ये टू कॉमा फाइव इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, राइट। अब क्या है ना कि इसके पास फाइव इलेक्ट्रॉन्स है, तो दो चीज़ हो सकती हैं, या तो इसके जो फाइव इलेक्ट्रॉन्स हैं ये अपने लॉस कर ले, है ना, किसी को दे दे, और या फिर ये जो फाइव इलेक्ट्रॉन्स है इसमें प्लस थ्री कर ले, यानी किसी दूसरे से थ्री इलेक्ट्रॉन्स गेन कर ले, तो ये टू कॉमा एट बन जाएगा। और जैसे ये टू कॉमा एट बना तो ये आपका हो गया सेटिस्फैक्ट्री लेवल पे, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखो हो क्या रहा है ना कि यार ये जूम नहीं हो रही है स्क्रीन, बस ये दिक्कत आ रही है, मैं जूम नहीं कर पा रही हूँ उसे, नेवर माइंड, क्या कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे आप देख रहे हो ना कि हम बात कर रहे हैं नाइट्रोजन की, जिसकी वैलेंसी है टू कॉमा फाइव। तो हम नाइट्रोजन क्या कहता है कि यार मैं अपने पाँच इलेक्ट्रॉन दूँ से अच्छा तीन इलेक्ट्रॉन गेन ही ना कर लूँ तो मैं टू कॉमा एट बन जाऊँगा। एल शेल कहेगा हाँ मेरा पेट भर गया, मेरे पास एट इलेक्ट्रॉन्स आ गए, now I am happy. Then comes your oxygen, ठीक है। तो ऑक्सीजन का अगर आप देखो it's two comma six, so what will happen, अब ये तो बहुत ही कॉमन चीज़ है, ये क्या करेगा सिक्स जो है अपने दो इलेक्ट्रॉन्स गेन कर लेगा, तो two comma six plus two हो जाएंगे, two comma six plus two यानी कि दो इलेक्ट्रॉन्स इसने किसी से गेन कर लिया, and when it will gain two electrons it will become two comma eight. Then your fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, इन सब में ऐसा होता है। And when you will reach to neon, again when you will reach to argon, क्या होगा, नियॉन के पास आ गए two comma eight, two comma eight यानी कि अब इसका ऑक्टेट पूरा हो गया, अब इसे किसी से ना इलेक्ट्रॉन लेना ना इलेक्ट्रॉन देना, इसकी वैलेंसी होगी zero. When I talk about argon, argon की जो वैलेंसी है it will be again zero, क्योंकि इसके पास के एल एम ये तीन शेलों, तीन के, के एल एम, के शेल में दो ही आते हैं, एल और एम में भी इसके दो दो आ गए, तो के एल एम इसके तीनों शेल्स जो है अब सेटिस्फैक्ट्री लेवल पे हैं। आर्गन कहता है I don't need anything, I need zero, okay. अच्छा, अगर आपको फॉस्फोरस में कहीं कंफ्यूजन आता है क्योंकि फॉस्फोरस में थ्री कॉमा फाइव लिखा है, इसका क्या मतलब है, देखो ये सेम केस है जो कि आपका इसमें था, ये अपन का होता है ना नाइट्रोजन में। कैसे जो फॉस्फोरस इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है two comma eight comma five. तो ये क्या कहता है यार, मैं तो या तो फाइव इलेक्ट्रॉन्स गेन करूँ, मैं फाइव इलेक्ट्रॉन्स लॉस करूँ या थ्री इलेक्ट्रॉन्स गेन करूँ। तो यहाँ पे two comma five, two comma eight comma five plus three भी हो सकता है या फिर two comma eight plus two comma eight comma five minus five भी हो सकता है। तो थ्री कॉमा फाइव का मतलब है कि या तो ये फाइव इलेक्ट्रॉन्स अपने लॉस करेगा या ये थ्री इलेक्ट्रॉन्स गेन करेगा अपने को क्या बनाने के लिए, अपने को सेल सेटिस्फैक्ट्री लेवल पे लाने के लिए। ठीक है, अब हम फॉर्मूला मेकिंग देखेंगे। उससे पहले यहाँ पे मैं आपको दो टेबल्स और हैं वो भी समझाना पसंद करूँगी। एक सेकेंड, यस यस, यहाँ पे अपन देखो अभी आ, मैं आपको इस टेबल का ना सब कुछ एक साथ नहीं समझाऊँगी बिल्कुल भी, लेकिन आपको मैं फॉर्मूला मेकिंग ज़रूर सिखाऊँगी। ठीक है, तो अभी मिनट्स कितने हुए हैं, ज़्यादा नहीं हुए, तो हम फॉर्मूला मेकिंग सीखते हैं। यहाँ पे फॉर्मूला मेकिंग का एक रूल है जो आप याद रखेंगे सब। ठीक है, मैं आपको बताती हूँ क्या है इसका फॉर्मूला। फॉर्मूला मेकिंग। अब यहाँ पे हम फॉर्मूला मेकिंग सीखते हैं। फॉर्मूला मेकिंग का जो रूल है वो ये है कि आपके पास एक तो है ए, एक सेकेंड है ना, इसको सही करती हूँ। आपके पास है ए इलेक्ट्रॉन, ए एटम, एक है बी एटम। इसकी वेल, वे, इसकी वैलेंसी है ए की एक्स और इसकी वैलेंसी ए प्लस साइन लगा दिया मैंने, बैक करके फिर करती हूँ। ए और बी। अब ए की वैलेंसी है एक्स, बी की वैलेंसी है वाई। तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या बनेगा, जो ए है वो वाई के साथ जुड़ेगा और बी जो है वो एक्स के साथ जुड़ेगा, यानी कि क्रॉस वैलेंसी हो जाएगी। A will go with the valency of B and B will go with the valency of X. The formula will become A एक second, A Y B X, ये आपका बन जाएगा formula A Y B X, ठीक है। सो ये आपका है जो रूल आपको याद रखना है, और इस रूल की हेल्प से यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं और वो एग्जाम्पल्स भी मैं आपको समझाना पसंद करूँगी, ठीक है। तो एक बार मैं बैक कर लेती हूँ बिल्कुल स्क्रीन को, जैसे कि मैं आपको फिर अगर कुछ चीज़ लिखने की हो तो वो भी आराम से बता सकती हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे पहला क्या है, this one, this one, so N A plus O two. Now N A की जो वैलेंसी है it is one and O की वैलेंसी है टू, तो क्या होगा, एन ए की वैलेंसी जो है वो ओ के साथ जाएगी, ओ की वैलेंसी एन ए के साथ आएगी, तो एन ए टू ओ बन जाएगा। अब ए एल एल्यूमिनियम की वैलेंसी थ्री है और क्लोरीन की वैलेंसी वन है, सो ये A L C L three बन जाएगा, क्रॉस वैलेंसी हो जाएगा एल्यूमिनियम क्लोराइड। इस तरह से आप सारे एग्जाम्पल्स भी करेंगे और आपको सब कुछ ढंग से समझ में आ जाएगा। अगर नहीं आएगा तो हम नेक्स्ट क्लास में इनको कर लेंगे, जब मैं अपनी ढंग से आपको और बताऊंगी, इनके एग्जाम्पल्स आपको मैं उस क्लास में डिस्कस करवाऊंगी। अब यहाँ पे आपको एक इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है, ये पॉजिटिव नेगेटिव का क्या मतलब है। जब भी कोई इलेक्ट्रॉन जब भी कोई एटम इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है तो वो पॉजिटिव हो रहा है, जब भी कोई एटम इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है तो वो, सॉरी, जब भी कोई इलेक्ट्रॉन, सॉरी बिल्कुल गलत बोल दिया, जब भी कोई एटम इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है यानी उसके पास जो एटम्स, जब उस एटम के पास जो इलेक्ट्रॉन्स थे वो कम थे, उसने और ले लिए, तो वो क्या बनेगा, पॉजिटिव बने, नेगेटिव बनेगा। और जब भी कोई एलिमेंट इलेक्ट्रॉन को लॉस कर रहा है तो वो पॉजिटिव बन रहा है। जब भी कोई एटम जो है, जब भी कोई एटम जो है वो इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर रहा है तो वो नेगेटिव बन रहा है। फिर बता रही हूँ मैं, यहाँ पे लिख देती हूँ, बिल्कुल कंफ्यूजन हो जाएगा आप लोग को वरना। ये कोई एलिमेंट है, एलिमेंट है, जब वो गेन कर रहा है, गेन किसको कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स को, तो वो क्या बन रहा है, नेगेटिव बन रहा है। और जब भी कोई, जब भी कोई एलिमेंट इलेक्ट्रॉन्स को लॉस कर रहा है, उसमें इलेक्ट्रॉन्स कम हो रहे हैं, तो वो पॉजिटिवली चार्ज बन रहा है। तो यही है चीज़, ठीक है। तो thank you.